आगस्त ने किया बुलबुल को किस तभी यहाँ पर बुलबुल को आप देख सकते हैं काफी जादा शौक नजर आ रही है और ऐसा लग रहा है जैसे उसे चक्कर से आ रही है हेलो फ्रेंज आपने लॉगिंग किया है फिल्मी बीट और ये रही फना इश्क मिमर जावा सीजन 3 की लेटिस्ट अपडेट जिसमें आप देखेंगे कि जल्द ही जो बुलबुल है वही पाकी है ये बात आप सब के सामने आने वाली है और उसका एक एक एक्जम्पल आप य बहुत ही ज्यादा मस्तिकार ता आप विल्बुल और आउगस्ते की वह zweite गश्पल के साथ की बड़ी अच्छी कैमिस्टरिय रही है और ये देखकर जो आउगस्त है उसकी दादी बहुत हुष नजराती हैं क्यूंकि बहुत टाइम बाड आगस्ते को इतना खुश दादी इधर मीरा जो है वो बहुत ही जादा टेंशन में नजर आती है क्योंकि वो देख रही है कि जो आगस्त है वो बुलबुल के साथ को जादा ही अटास्ट हो रहा है एक तरफ जहां पर बुलबुल और आगस्त एक दूसरे के बड़े अच्छे दोस्त बन चुके हैं बीच गौर फर्माने वाली बात है यह आप यहां पर देख रहे हैं कि जब आगस्त ने बुलबुल को किस किया तो बुलबुल को हलका सा चक्कर आता नजर आ रहा है तो कहीं न कहीं से ऐसा लग रहा है कि जैसे पाकी की भी आदाश्ट लगता है चली गई थी यानि कि उस ह बुलबुल बन गई क्योंकि जब आप यह देखेंगे तब आपको कंफर्म हो जाएगा कि बुलबुल ही पाकी है जैसा कि हमने आपको शुरू से ही बताया था हमारी प्रेडिक्शन भी यही थी कि बुलबुल ही पाकी है और यह बात अब आपको धिरे-धिरे पता चलने व बुलबुल के रियक्शन तो भwon आने वाला ट्रैक बहुत धमाकेदार होने वाला है और यहां पर आपको बदा दे जल्द ही जो बुलबुल है उसकी याददाशत वापस आने वाली है या फिर वो ये चीज जो है वो उसपिकारने वाली है कि वही पाकी है वैल ट्रैक अपने सिर पर हाथ रखती है और फिर अपने गालों पर हाथ रखती है क्योंकि जहर तोर पर वो आगस्त के साथ एक अलगी connection महसूस करने वाली होती है आने वाला track बहुत धमाकेदार है फाना एश्क में मर जावा season 3 का क्योंकि यहां पर पाखी और आगस्त दोनों मिलकर यू क्यों बबसित नहीं